नमस्कार दोस्तों, मैं Rama Shankar Dimri Tulika Darshan चैनल में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस अंक में हम सॉल्व करेंगे लोक सेवा आयोग उत्तराखंड के कला प्रवक्ता के प्रश्न पत्र को और देखेंगे कि कला प्रवक्ता की परीक्षा में किस प्रकार के प्रश्नों को पूछा गया था। तो बिना किसी समय व्यर्थ किए हुए हम सीधे चलते हैं प्रश्नों की ओर। और सीरीज ए का पहला प्रश्न है, रसे व स्व विचारधारा है। विकल्प हैं पाश्चात्य, भारतीय, जर्मन या इनमें से कोई नहीं। प्रश्न को पढ़ते ही आपको एक शब्द दिखाई दे रहा होगा, रस, यानी कि जो रस है वह भारतीय विद्वानों के द्वारा ही प्रतिपादित किया गया था। और आपने भरत मुनि का रस सिद्धांत और अन्य भारतीय विद्वानों के द्वारा रस सिद्धांतों को भी देखा होगा। तो रसे व स्व जो विचारधारा है वह भारतीय विचारधारा है, इसलिए विकल्प बी सही हो जाता है। दूसरा प्रश्न है, तैल रंगों को जिस अंडाकार फलक पर फैलाकर मिलाया जाता है उसका सही नाम है। और विकल्प है प्लेट, पिलेट, पैलेट और इनमें से कोई नहीं। तो हम सभी को पता है कि पैलेट पर रंगों को मिलाया जाता है और इसकी शुद्ध वर्तनी यहाँ पे पूछी गई थी, तो विकल्प सी पैलेट सही हो जाता है। और आप चित्र में देख रहे होंगे कि पैलेट अंडाकार रूप में होता है, यानी अंडाकार आकृति में होता है। यह प्लास्टिक या लकड़ी दोनों में आता है। और तीसरा प्रश्न है, मौर्य काल की प्रारंभिक मूर्तियां बनी ग्रेनाइट पत्थर से, चुनार पत्थर से, स्लेट पत्थर से या इनमें से कोई नहीं। तो मौर्य काल की जो प्रारंभिक मूर्तियां थी उन्हें चुनार पत्थर से बनाया गया था। बाद में काफ़ी सारी मूर्तियों को ग्रेनाइट पत्थर या स्लेट पत्थर से भी बनाया गया था। तो प्रारंभिक रूप से जो मौर्य काल की प्रारंभिक मूर्तियां बनी वह चुनार पत्थर से बनी थी, तो विकल्प बी सही हो जाता है। चौथा प्रश्न है, वॉश चित्रण का प्रमुख चित्रकार था। और विकल्प देखिए, दसवंत, बशावन, खान खाना या अब्दुल रहमान चुगताई। तो वॉश चित्रण जिसे बंगाल स्कूल से प्रारंभ किया गया था भारत में, हालांकि चीन और जापान में वॉश चित्रण बहुत पहले से प्रारंभ हो चुका था। तो भारत में वॉश चित्रण जो है बंगाल स्कूल से प्रारंभ हुआ था और इसके जो प्रमुख चित्रकार थे इन विकल्पों में सही विकल्प हो जाता है अब्दुल रहमान चुगताई, तो विकल्प डी सही हो जाता है।
और पांचवा प्रश्न देखते हैं, सौंदर्य शास्त्र के जनक का नाम है। विकल्प है शेक्सपियर, प्लेटो, भरतमुनि और बामगार्टन। तो हमें पता है कि सौंदर्य शास्त्र के जनक जो हैं और जिन्हें माना जाता है सौंदर्य शास्त्र का जनक, वो हैं बामगार्टन, यानी विकल्प डी सही हो जाता है। छठा प्रश्न है, कलकत्ता ग्रुप प्रारंभ हुआ और विकल्प है 1943 ईस्वी में, उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में, 1960 ईस्वी में और 1950 ईस्वी में। तो जो कलकत्ता ग्रुप आरंभ हुआ था वह हुआ था 1943 ईस्वी में, तो विकल्प ए सही हो जाता है। और इस तरीके के प्रश्न भी बहुत सारे पूछे जाते हैं, जब कलकत्ता ग्रुप या किसी अन्य ग्रुप के संस्थापक सदस्यों के नाम पूछ लिए जाते हैं या उनके स्थापना वर्ष को पूछ लिया जाता है, तो इस प्रकार के जो जितने भी कला ग्रुप हैं उनसे संबंधित हमें प्रश्नों को भी जरूर पढ़ना चाहिए। सातवां प्रश्न है, प्रोग्रेसिव ग्रुप शुरू हुआ तमिलनाडु में, केरल में, बम्बई में या कलकत्ता में। तो प्रोग्रेसिव ग्रुप का आशय यहाँ पे पैक ग्रुप से है, प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप। और प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप एक वेल नोन ग्रुप था जिसकी जो स्थापना हुई थी वो बम्बई में हुई थी, तो विकल्प सी सही हो जाता है। तो अभी हम चर्चा कर ही रहे थे कि ग्रुप से संबंधित बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते हैं, तो हमें इन ग्रुप्स के बारे में भी ज़रूर पढ़ना चाहिए क्योंकि यहाँ से भी काफ़ी सारे क्वेश्चन बनते हैं। और आठवां प्रश्न है, भारतीय कला का मूल प्रेरणा स्रोत है। विकल्प है धर्म, लोक जीवन, प्रकृति और भव्यता। तो भारतीय कला का जो मूल प्रेरणा स्रोत है वह है धर्म यानी रिलीजन। अगर आप भारतीय कला के इतिहास को देखेंगे तो जो हम शुरुआत करते हैं, चाहे अजंता से करें या एलोरा से करें या पाल या अपभ्रंश शैलियों को देखें, तो वहाँ पर धार्मिक विषयक चित्र ही बने हैं। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि भारतीय कला का जो मूल प्रेरणा स्रोत है वह धर्म है, तो विकल्प ए सही हो जाता है। नौवां प्रश्न है, लंबाई और चौड़ाई में फैले अंतराल को कहते हैं। और विकल्प है त्रिआयामी, इनमें से कोई नहीं, या द्विआयामी या घन। लंबाई और चौड़ाई में फैले अंतराल को द्विआयामी अंतराल कहते हैं क्योंकि इसमें लंबाई और चौड़ाई दो आयामों को दिया गया है, तो विकल्प सी सही हो जाता है। अगर आप प्रश्न को गौर से पढ़ेंगे तो भी आप इसके उत्तर को समझ जाएंगे।
दसवां प्रश्न है, औजारों से खींची गई रेखा होती है। विकल्प है कठोर, कोमल, लचीली और इनमें से कोई नहीं। तो औजारों से जो रेखाएं खींची जाती हैं उनकी प्रकृति कठोर होती है। कठोर का आशय यहाँ पर अगर हम किसी पटरी प्रकार की सहायता से कोई रेखा खींचते हैं तो वह कठोर कहलाती है, क्योंकि उसमें किसी भी प्रकार की मानवीय लयात्मकता नहीं होती जो मानव अपने हाथों से खींचता है, तो इसलिए वो रेखाएं कठोर प्रकृति की होती हैं। विकल्प ए सही हो जाता है। ग्यारहवां प्रश्न है, मूर्तियों में शिरोवस्त्र को कहा जाता था। और विकल्प देखिए, उष्णीस, सुवसन, प्रावरण और दुकूल। तो मूर्तियों में जो शिरोवस्त्र है उसे कहा जाता था उष्णीस, यानी विकल्प ए सही हो जाता है। अब यह उष्णीस होता क्या है? मूर्तियों के जो शिरोवस्त्र यानी कि जो शीर्ष पर यानी कि सिर पर पहने जाने वाला वस्त्र, अर्थात पगड़ी या कोई किसी प्रकार का गमछा या कोई चूनर, तो उसे उष्णीस कहा जाता था। बारहवां प्रश्न देखते हैं, कौशे वस्त्र होते थे। और विकल्प है ऊनी, सूती, रेशमी या इनमें से कोई नहीं। तो जो कौशे वस्त्र होते थे यह होते थे रेशमी वस्त्र, अर्थात सिल्क के। अगर प्रतियोगी परीक्षाओं में वस्त्रों से संबंधित प्रश्न आते हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा प्राचीन भारतीय वेशभूषा रोशन अलका जी की पुस्तक का आप अध्ययन जरूर करें, क्योंकि प्राचीन भारतीय वेशभूषा में बहुत सारे वस्त्र ऐसे हैं जिनका आपने अभी तक नाम भी नहीं सुना होगा। तो मैं सजेस्ट करूंगा आप प्राचीन भारतीय वेशभूषा रोशन अलका जी की पुस्तक का अध्ययन जरूर करें और ऐसे क्वेश्चनों को भी आप बहुत ही आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। और तेरहवां प्रश्न है, जल रंग की वॉश तकनीक का प्रचार किस प्रदेश से हुआ? विकल्प देखिए, मुंबई, दिल्ली, राजस्थान और बंगाल। तो जो जल रंग की वॉश तकनीक है इसका जो प्रसार हुआ था सर्वप्रथम बंगाल में हुआ था और बंगाल स्कूल से ही वॉश तकनीक भारत में प्रचारित हुई थी। तो विकल्प डी सही हो जाता है। चौदहवां प्रश्न है, राजस्थान के किस शहर का नाम भित्ति चित्रण से जुड़ा है? और विकल्प है अजंता, ग्वालियर, जयपुर और जोधपुर। तो आप देखिए राजस्थान के शहरों की बात हो रही है तो विकल्प ए और बी गलत विकल्प हैं, दोनों हट जाते हैं। अजंता महाराष्ट्र में है और ग्वालियर मध्य प्रदेश में। बचते हैं हमारे पास जयपुर और जोधपुर। इनमें जो भित्ति चित्रण से जुड़ा हुआ राजस्थान का प्रमुख शहर है वह है जयपुर। और राजस्थान के जयपुर में बहुत सारी भित्ति चित्रित हवेलियाँ और छतरियाँ भी हमें मिलती हैं, दिखाई देती हैं। तो विकल्प सी जयपुर सही हो जाता है। पंद्रहवां प्रश्न देखते हैं, वैदिक साहित्य में धातु कर्मार के रूप में जाने जाते हैं। विकल्प है विश्वकर्मा, इंद्र, त्वष्ट्र और सूत्रधार। वैदिक साहित्य में धातु कर्मार के रूप में जिन्हें जाना जाता है वे हैं विश्वकर्मा। और विश्वकर्मा को दैव शिल्पी भी कहा जाता है क्योंकि ये देवताओं के अभियांत्रिकीय कार्यों को संपादित करते थे। अतः विकल्प ए सही हो जाता है। सोलहवां प्रश्न देखते हैं, सर्वप्रथम किसने कहा कला अभिव्यक्ति है? और विकल्प देखते हैं टॉलस्टॉय, रस्किन, हीगल और कांट। तो सर्वप्रथम कला अभिव्यक्ति है यह कथन कहा था कांट ने, तो विकल्प डी सही हो जाता है। सत्रहवां प्रश्न देखते हैं, नटराज की मूर्ति के बाएं हाथ में प्रज्वलित अग्नि द्योतक है। और विकल्प देखिए, दाहकता की, अमंगलकारी दाहकता की, विनाश की या सर्वनाश की। तो जो नटराज की मूर्ति के बाएं हाथ में प्रज्वलित अग्नि द्योतक है अमंगलकारी दाहकता की, विकल्प बी सही हो जाता है। और आप इस नटराज की मूर्ति में देख सकते हैं कि नटराज की मूर्ति के बाएं हाथ में एक अग्निपात्र भी पकड़ा हुआ है और यही अमंगलकारी दाहकता का द्योतक है। अठारहवां प्रश्न है, वास्तुविद्या का विशद विवेचन है। और विकल्प देखिए, देवता मूर्ति प्रकरण, रूप मंडन, अपराजित पृच्छा और मानसोल्लास। तो वास्तुविद्या का विशद विवेचन जिस ग्रंथ में हुआ है वह ग्रंथ है अपराजित पृच्छा। विकल्प सी सही हो जाता है। इस ग्रंथ में वास्तुविद्या के बारे में काफ़ी वर्णन किया गया है और वास्तुविद्या से संबंधित विभिन्न प्रकार की तकनीकों का भी इसमें उल्लेख किया गया है। उन्नीसवां प्रश्न है, स्थानक प्रतिमा होती है। विकल्प है खड़ी हुई, बैठी हुई, लेटी हुई या इनमें से कोई नहीं। तो सबसे पहले हम जानते हैं स्थानक प्रतिमा क्या होती हैं। स्थानक प्रतिमाएं वे प्रतिमाएं होती हैं जिन्हें खड़े हुए रूप में प्रदर्शित किया जाता है या निर्मित किया जाता है। तो विकल्प ए सही हो जाता है। अगर आपने अफगानिस्तान की बामियान में बनी बुद्ध प्रतिमाओं को देखा होगा तो यह प्रतिमाएं स्थानक प्रतिमा के रूप में प्रचलित थी और एक समय में यह विश्व की सबसे बड़ी बुद्ध की स्थानक प्रतिमाओं में शुमार की जाती थी। तो इस प्रश्न का सही जवाब हो जाता है विकल्प ए, खड़ी हुई प्रतिमा। बीसवां प्रश्न है, मायरॉन संबंधित हैं और विकल्प देखिए गौथिक कला, ग्रीक कला, रोमन कला या बाइजेंटाइन कला से। तो जो मायरॉन थे यह एक मूर्तिकार थे जो ग्रीक कला से संबंधित थे और मायरॉन ने अधिकतर ब्रॉन्ज यानी कि कांसे पर कार्य किया है। कांसे से इन्होंने मूर्तियों का निर्माण किया और इनमें भी इनका जो प्रमुख विषय रहा यह एथलीट यानी कि इन्होंने खिलाड़ियों की, जो कि यूनानी खिलाड़ी थे, उन खिलाड़ियों के ऊपर आधारित करके उन्होंने अपनी प्रतिमाओं का निर्माण किया था। तो मायरोन ग्रीक कला से संबंधित थे, विकल्प बी सही हो जाता है। इक्कीसवां प्रश्न देखते हैं, षडंग में है। विकल्प देखिए अंतः सौंदर्य, बाह्य सौंदर्य, सादृश्य या सौंदर्य। तो जो षडंग है इसमें सादृश्य है यानी कि विकल्प सी सही हो जाता है, क्योंकि षडंग में सादृश्य का विशद विवेचन है, क्योंकि षडंग के अनुसार जो छह अंग हैं उन्हीं छह अंगों के आधार पर हम किसी भी रूप का निर्माण करते हैं। और बाईसवां प्रश्न देखते हैं, पैटर्न है और विकल्प देखिए आलंकारिक आलेखन, पार्श्विक आकृति, दैव आकृति और मानव आकृति। तो जो पैटर्न होता है यह होता है आलंकारिक आलेखन। इसी पैटर्न के आधार पर हम देखते हैं कि अलग-अलग टेक्सचर भी होते हैं, अलग-अलग प्रकार के जो टेक्सचर में इफेक्ट होते हैं, ये सब पैटर्न का ही एक भाग होता है, इसलिए विकल्प ए सही हो जाता है। तेईसवां प्रश्न देखते हैं, षडंग का तीसरा अंग कौन सा है? और विकल्प है सादृश्य, भाव, रूपभेद और प्रमाण। तो षडंग का तीसरा अंग जो होता है वो क्या होता है, तो आप इसको इस श्लोक से भी ज्ञात कर सकते हैं। रूप भेदा प्रमाणानि भाव लावण्योजनम श्रादश वर्णिका भगम चित्र षडंगम, अर्थात भाव षडंग का तीसरा अंग है। विकल्प बी सही हो जाता है।
तो आज के अंक में हमने लोक सेवा आयोग द्वारा चित्रकला प्रवक्ता के सीरीज ए के 23 प्रश्नों को देखा। बाकी के प्रश्नों को हम अगले भाग में विस्तार से उनकी व्याख्या के साथ में उनकी उत्तरों को जानेंगे। आपको आज का एपिसोड हमारा कैसा लगा आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं हमें। और अगर आपको हमारा चैनल पसंद आता है, कंटेंट अच्छा लगता है तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन के नोटिफिकेशन हमेशा ऑन रखिए ताकि आपको आने वाली जितनी भी वीडियो है उसकी नोटिफिकेशन टाइम पे मिल सके। और अगर आपको हमारे वीडियो अच्छे लगते हैं तो इनको अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करना ना भूलें। आज के अंक में इतना ही, मिलते हैं इस प्रश्न पत्र के प्रश्नों के साथ में अगले एपिसोड में। तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाज़त। नमस्कार।